पब्लिक टीवी आपकी आवाद और चाता हूं कि आप सब लोग बहुत ज्यान से सुनें तो हमें भी विश्वास होगा कि हम आप लोगों के लिए कुछ कर पाएंगा समय बहुत संथा 14 मौई 2018 हो हम लोग विजयी भोशित किये गए अभी 14 मौई 14 जून नहीं आई यानि 20 दिन में हमने क्या क्या किया यह हमारे एक रिजर्ट है जो यह बताएगा कि क्या आप लोगों ने हमें चुनके कुछ गलत देने तो नहीं करते हैं पिर भी अगर नहीं इस हाउस को यह लगे कि हमने गलत रूप से अपने सचिप को चुना रहा है तो मैं अभी इतना दिलाता हूँ मैं किसी मंज से अपना इस्तिवा आप लोगों को तौट हूंगा और किसी को आगे आने के लिए नहीं करते हैं और आप सब लोगों को इसे कुछी कॉपी दिए जाती है उस बैलेंशीट में कुछ विंदू ऐसे हैं जिनकर मैं समझतर नहीं करता वह बैलेंशीट हमसे पूर्ट सचिक वाध्यत द्वारा बनाई लेए मैं चाहूंगा कि कुछ रूट से हम उसका अपलोगों करें और जब आप लोगों के सांगे हम साइन करते हो बैलेंशीट में तो वह हमारा विश्वास आप लोगों तक कायम है ऐसा मेरा अपना प्रयास है 14 माई को प्राट सोजीन एकाउंट वैंको बढ़ादा से हमें पूर कारेकारी परिशें प्राट सब्सक्राइब करें तो आपको बजावाएं करने क्या है आप सब्सक्राइब होना चाहिए क्योंकि हमारा पहला लक्स है कि हम लोग पारेदर्शी तरह से बैमेंट पॉलिशी की तरह से काम करेंगे कि पारे लगारे देर्ट्रेहि थ्यूंत ञीडिया है जिस तरी के आप पता रुके के आप बोगणा विया इसक्राइब संस्तें जाएं उन लोगों को समय दिया जाएं ताकि वो लोग अफ्रेट हो करें हमारी इस प्रात्रा को जोगी एस्पीशिटी मौदा ने तुरह सुपार करके तुरिसको आदेश दिया किसी प्रबार की चेकिन नहीं है जैसे ही इस बैलेंशीट का कारने पूरा हो जाएगा हम लोग आपके तरवाजे था आपके ओफिस था आपकी मेज था ये बैलेंशीट कोरियर के मात्यम से या इस्पीश के मात्यम से बहुत ज़्दी प्रयास करेंगे पहुचाने का लेकिन मैं ऐसा चाहता हूं कि जो भी जाने वाला समय हो हमारे बारेगाल का उसमें बैलेंशीट का सिये द्वारा दूसरे किसी गॉष्ट्मेंट नोमेटिक सीये द्वारा आपके हमें तहीं भी प्रइवानी करने का अपसर प्राफ में है कि साथ में जो पिछले पांच वर्शों का प्रापेखा है कि उस बैलेंशीट का भी ओडिट वो पिछले पांच साथ में प्राफ में प्राप्त होई है और मैंने आपको कुछ बिंदू बताए इस पर मेरा समंधा नहीं है जैसे आपने मुद्धा उठाया है मैं इस मुद्धे पे एक कारेकार्णी बनाओंगा जो इस जमीन की विक्रे और प्रें के ऊपर पूरी जाग करेगी और उसकी रिकूर्ट के बाद हम आपको आपके प्रसुनों को अफ़र देबाए इस नव्यासक अत्यम परशान थे जीस्टी के विपर्ण को लेकर उसी पीरियेड में सरपथम हमारा एक प्रटिनिदी मंडल जीस्टी के नोडल अजिकारी शिरी सहजान से मिला और उन्से हमने अपनी सबस्टियाओं से अखत ठराया हुआ इसमें कुछ हमारी पेज़ा Tianji भी हुई उन लोगों से सब Springs कर दा लाड़ा कि हम किसी मीं प्रतार के फुस्ताचार को प्रतार नहीं करी हमारा नर्याता कोई भी पैसा किसी की रिपन के लिए नहीं देवा प्रश्टाचार का सामना ना करना वह जितने भी रिफंड तक जो भी पेपर विधिवत तरीके से जिस्ती रिफंड के फूर्ण रूप से दाखिल हुए है उनका हमसे वायदा है कि इस से पांच दिन फूर्ण तक उन सब का रिफंड का दिल्तारण कर दिया जाएगा कि माद्यम से भी एक वेल डाला कि जिस्ता जो रिफंड तीस अफ्रेल तक सा बकाया है और उतने पेपर दाखिल किये हैं वो हमें उनको दे लेकिन शायर आजकर आजकर अमारे पास कोई पेपर नहीं हो कि बोड़ा धीनी गंदी से काम होगा लेकिन आप ये विश्वास रखें कि अगर आपने हमें अपनी नुमाइंदगी दी है तो हमने गलाली करने के लिए आपकी नुमाइंदगी नहीं दी हम आपका साथ देंगे और अच्छे में जब्सक्राइब करना पड़ेगा तो आपने कहा दिया और अमने माल लिया हमारे चैसो में रियातक यहां करना देंगे आपकी जब्सक्राइब को बंद करा देंगे कि यह हाउस मौलूद है वो डेलिगेशन के लोग यह मौलूद है तुरंत अप्सोरों ने वादा किया कि आज से हमने एक नया नाग दिया है हमारा टार्गेड है जीस्ती रिवर्ट टार्गेड और उसी दिन मीटिंग गुलाकर रात को दस बज़े तक जीस्ती आपस में का कि यह नी दबे भाग लिया कि कमिशनर मौदे के साथ और सबसे पहला मुद्धा मैंने यह उभाया कि जो इवे विल की 50,000 रूपे से नीचे की चेकिंग हमारे कारियरों की हो रहे हैं मैं निर्यात्कों का प्रतमिदित नहीं कर रहा हूं उनसे जुड़वे हर व्यक्ति का कर रहा हूं चाहिए वो कारीगर है उसकी समस्याएं भी मेरी एसिटेशन की मेरी कार्यकार्णी की आप ने अगर किसी का रिक्षा रोका है तो हम इससे आपका साथ नहीं देंगे कमिशनर साहब ने मुझे से सवाल किया कि भई ये किस तरीके से निजारना होता है हमने का साहब आपने छूट के रखिया है जीएस्टी अधिकारी को कि उसका गुद्धी और बिवेग कह रहा है ये मात साथे जारगा कि उन्होंने सवाल किया कि जो बिवेग है वो तो कभी आपका साहठ देता नहीं होगा भंद्धी विवेग को इसका साहठ देता ये भरी मेटिन में गवाय आए तौन अधिकारी को बिला कर कहा कि थोड़ा साथ wevat दो बार दो चुङरनिए और जो उचित कारवाई है मुझे कुछ शिकायद लेगल ली चाहिए किसी प्रतार की भी कि ये मुद्धा मेरे सामने तुबारा नहीं आना जाए अध्यक मौद है उसी मीटिंग में हमने सबसे महफून मुद्धा रखा कि MDA गौरा फैक्रियों के उपन 279 रुपए स्कॉयर आप ने रखाए जोड़े मुद्धा आ है रेजिजेंस के उपर रखां रीज़ेंस है रेजिजेंस के उपर रखा रेजेंस दो सो पांसो चार्णमें वेटिर आपने कमर्शियल चे ओपर रखा कमर्शियल का मॉल 294 पांसो हई लेकिन जो प्र डूबन के वो भीगों में ब कैसे आपको development चार्ट आपको हर शोगा गुंगर उसी समय कमिशनर मौदे ने ये वादा किया कि मैं इसको वर्वीकरत कराते हूँ